हेलो गाईज दिस सुकुदा कोटक दिस साइट फ्रम दी एडियो के आज हम लोग डिसकश करने वाले हैं करेंट अफेर्स ऑफ 28 जैनुवरी 23 सो करेंट अफेर्स स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा इंस्टरग्राम चैनल फॉलो नहीं किया है तो फटा-फ पाकिस्तान में स्पेसिफिकली इंडिस वाटर ट्रीटी जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में साइन हुआ ता उसको अमेंट करने के लिए तो इसलमाबाद काफी कुछ जो है वो चेंज़ ला रहा है और उसने इंटर गवर्मेंटल कांसल्टेशन जो है वो स्टार्ट कर दिये है जो disputed किशन गंगा और रैटल हाइड्रो एलेक्ट्रिक पावर प्लांट से उदर इसलिए इंडिया ने इसलामाबाद को ये notice जो है उसके violations के लिए issue किया है because construction हो रहा है वहाँ पर दो मेगा हाइड्रो एलेक्ट्रिक पावर प्लांट का इसलिए अमेंड्मेंट लाना ज़रूरी है ये वाटर ट्रीटी में नेक्स्ट नीउज है और गवर्मेंट वेहिकल्स जिनका registration डेट 15 यूर्स से ज्यादा हो गया है उनको स्क्रैप किया जाएगा सो लास्ट यर नवेंबर 22 में गवर्मेंट ने एक नया रूल्स लाया था अमेंड्मेंट लाया था जहां पर बताया गया था कि अगर किसी वेहिकल्स की रेजिस्ट्रेशन डेट 15 यूर्स से ज्यादा है तो उसको स्क्रैप में लाया जाएगा यह पटिकुलर्ली एन्वाइमेंट को बचाने के लिए किया गया था ताकि जो पल्यूंटेंट्स रिलीज होते हैं इन वेहिकल्स से वो कम हो जाए बट गवर्मेंट ने एक इनिश सेक्टर अंडर्टेकिंग मुंसिपल बॉडिज या कोई भी और्गनाइजेशन जो गवर्मेंट के द्वारा कंट्रोल किया जाता है उनके पास अगर कोई वहिकल है जिसका रेजिस्ट्रेशन डेट 15 यूर्स से जाधा हो गया है तो आटोमाटिकली वो स्क्रैप करी जाए अलग-अलग फ्लिम स्टार्स जो है इस फेस्टिवल में आये थे पर्टिकुलर्ली स्यों समिट स्यों का मुत्रब होता है शांगाई कोपरेशन और्गनाइजेशन इसका प्रेसिजेंसी इंडिया के पास आ गया है तो इंडिया का गोल है कि यह फेस्टिवल के जरिए जो इंडियन फ्लिम्स में वेरियस स्टाइल्स है फ्लिम मेकिंग में उसका प्रमोशन हो सके एस्टियो रीजन कंट्रीज में भी नेक्स्ट न्यूज है एपी एफो ने लॉंच किया है एक पर्टिकुलर प्रोग्राम जो हर एक डिस्ट्रिक्ट तक पहुँचाया जाएगा जिसका नाम होगा नीदी आपके निकट प्रोग्राम अब एफो का मतलब होता है Employees Provident Fund Organization ये प्रोग्राम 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 के लॉंच किया गया है ताकि जो भी स्टेक्ट होल्डर्ज है उनका इंट्रेस्ट बना रहे सके एफो के साथ तो इस प्रोग्राम के दौरान जो मेंबर्स और वो इंट्रक्ट कर पाएंगे ऑफिजर इंचार्ज के साथ अपनी प्रोग्राम को डिसकस कर पाएंगे और उनकी कंप्लेंस को रीडरेस भी किया जाएगा अब प्रोग्राम का इंव ये है कि जो अलग अलग डिस्ट्रिक्स है उसमें एवरी मन्थ 27 देट को एक ऐसा प्रो इंप्रूव किया जा सके नेक्स्ट न्यूज है 15th BRICS Summit होने वाला है अगस्ट में इन South Africa's Durban तो ये BRICS है क्या तो ये एक organization है 5 countries का जहां पे 12 plus countries भी जूड़े हुए है जो अपना interest अभी बता रहे है इस पे जूटने के लिए तो काफी सारे developing links है BRICS के लिए अब यहां पे central topic इस particular summit का होने वाला है कि किस तरीके से development और growth करना है अलगलब foreign ministers of various countries जैसे की Brazil, Russia, India और China पहली बार मिले थे 2006 में और इसी से BRIC cooperation के शुरुवात हुई थी फिर April 2011 में पहली बारी South Africa ने participate किया था जब BRICS का third summit हुआ था and BRICS ने total 14 formal meetings conduct की है and 9 informal meetings जो है अभी तक conduct करी है स्टार्ट करते है आज के important questions से first question है what is the name of the cluster of the digital solutions like Aadar, UPI, DigiLocker, Coven, Gem and GSTN next question है जो monument mitra scheme जो launch किया गया है कि कौन सी ministry ने launch किया है next question है what are the M1 Abrams अभी काफी बारी अभी कल से news में हमको देखने को मिल रहा है तो ये कौन से system से particularly linked है ये आपको answer करना है नीचे comment box में अपना answers mention करिए shout out to Neha Ansari रवी पातल, नंतिनी मोरे computer man नाजिया शा, समुरुद्धी कामले ट्रिया कलमस्ते और जोती जोशी जिन्होंने previous वीडियो में correct answers दिये है so आ जाते हैं previous वीडियो के questions के answers के उपर first question था fifth stealth scorpion class submarine जो recently Indian Navy में commission किया गया है उसका नाम क्या है जिसका correct answer है INS Vagir next question था कौन से institution ने launch किया है एक database जिसमें repository of information जो municipal bond से related होगा वो contain किया जाएगा the correct answer is SEBI SEBI का full form है Securities and Exchange Board of India next question था कौन से state ने announce किया है कि जो लोग minor girls के साथ शादी करेंगे उनको सक्त से सक्त सजा मिलेगी इसका correct answer है ASAM that's it guys do like this video and subscribe to that channel bell icon को press करना ना भूले for daily current affairs videos be edu care एक entrance exam specialist है जो आपको law entrance exams MBA entrance exam and government exam specifically banking exam के related classroom, live class, recorded lecture, books, e-books और test facility प्रोवाइड करता है तो किसी भी तरीकी का doubt आता है examination के related आप नीचे comment box में mention कर सकते हो AS number 838381888888 पे contact कर सकते हो